नमस्कार मित्रो मैं भरत राणेजा अपने जोतिष चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मित्रो आज हम बात करेंगे पसु खरीदने के सुब मोरत के बारे में आपको अपने घर के लिए या पसु पालन के लिए गाय, भैस, बकरी या उउंट खरीदना है किसी भी तरह का पसु खरीदना है तो उसके लिए सुब मोरत कौन सा होगा इसके बारे में आज़बात करेंगे सुब दिन, सुब नक्षत्र, सुब वार, सुब तिथी के बारे में आज हम बात करेंगे मित्रों पसु खरीदने से पहले आपको ध्यान में रखना है कि बद्रा में पसु नहीं खरीदना है राहु काल में पसु घर में नहीं लाना है इसके बाद मित्रों जो व्यक्ति पसु खरीद रहा है उस व्यक्ति के नाम से चंद्रमा, छटे, आठे, बारवे, रासिका नहीं होना चाहिए इसके बाद मित्रों बात करते हैं पसु खरीदने के लिए सुब दिन कौन-कौन से होते हैं तो मित्रों पसु खरीदने के लिए सुब दिन जो है रविवार, सुमवार, बुद्वार, गुरुवार और सुक्रवार का दिन जो है वो बहुती स्रेष्ट माना जाता है और पक्स जो होते हैं, दो पक्स होते हैं, सुकल पक्स और कृष्ण पक्स, सुकल पक्स सबसे स्रेष्ट माना जाता है, सुकल पक्स में अगर कार्य किया जाएं, खरीदी की जाएं तो बहुती अच्छा रहता है, अब मित्रों बात करते हैं तिथी के बारे में, तो तिथी ज सुबbling जाता है इसके अलावा मित्रों कुछ तित्यों में पशु खरीदना वर्जित माना जाता है वो तितिelnे पर्थमा तिति चतुर्थी और चतुरदर्श्ठी तिति और अमावश्या तिति इन तितियों में पसु नई खरीदना चाहिए अब मित्रों बात करते सुब नक्षत्र के बारे में पसु खरीदने के लिए सुब नक्षत्र कौन-कौन से है तो मित्रों पुनरवश्यू नक्षत्र, पुश्य नक्षत्र, हस्त नक्षत्र, विश्याका नक अभीजीत नक्षत्र रेवती नक्षत्र स्वाती नक्षत्र और धनिष्टा नक्षत्र जो है वह बहुती सुब नक्षत्र माने जाते हैं पसु खरीदने के लिए तो मित्रों यह जो मुरत मैंने बताया है यह मुरत पसु खरीदने के लिए चाय भले आप उंट खरीदो बकर खरीदो गाय खरीदो कोई भी पसु खरीदने के लिए यह मौरत जो है वह बहुत ही सुब मौरत है आपको किसी भी तरह के मौरत की जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए मैं आपको मौरत बताने का अवश्य परियास करूंगा मेरे द्वारा दीगे जानका के साथ दन्यवाद